एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel RKR study CTET point पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम के बारे में। पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम एक ऐसा दो वर्ड है जिसमें शिक्षार्थी हमेशा कंफ्यूज रहते हैं इन दोनों के बारे में। इसका अंग्रेजी के बारे में शब्द जो होता है वो भी कंफ्यूज करते हैं। जैसे पाठ्यचर्या का अंग्रेजी होता है curriculum और पाठ्यक्रम का अंग्रेजी होता है syllabus. लेकिन इन दो शब्दों में विद्यार्थी हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। बहुत से किताब बहुत जगह आपको यह भी देखने को मिलेगा कि लिखा रहता है कि पाठ्यचर्या को syllabus बताया जाता है और पाठ्यक्रम को curriculum बताया गया कि ये दोनों लेकिन बिल्कुल गलत होते हैं। आज आप लोग अगर इस वीडियो में इन दो वर्ड में जो भी कन्फ्यूजन आप लोगों को पहले से थी वो शायद इसको देखने के बाद क्लियर हो जाएगी। और चलिए मैं हम इन दो वर्डों को बारी बारी से समझेंगे कि दोनों क्या है और दोनों एक दूसरे से भिन्न क्यों हैं। तो पाठ्यचर्या के बारे में पहले हम लोग बात करते हैं। तो पाठ्यचर्या का अंग्रेजी जो होता है वो होता है curriculum, और पाठ्यचर्या का जो हिंदी में जो पाठ्यचर्या होता है ना उसको वो दो शब्दों से मिलके बना होता है, पाठ्य और चर्या। पाठ्य और चर्या मिलके पाठ्यचर्या बना है। पाठ्य का मतलब होता है पढ़ना और चर्या का मतलब होता है कि एक रूटीन जिसको बोल सकते हैं ना, जैसे दिनचर्या होता है मतलब दिन का रूटीन होता है, उस तरह से पाठ्यचर्या होती है। मतलब पढ़ने का भी एक रूटीन है, एक तरीका है, एक अनुसरण को फॉलो किया जाता है। तो जिस उसके जो भी अनुसरण को फॉलो किया जाता है वो क्या कहलाएगा, वो पाठ्यचर्या कहलाएगा। तो पाठ्यचर्या के अंतर्गत क्या आता है, तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब एक कोई बालक होता है ना, वो जब विद्यालय में जाता है तो विद्यालय में जाता है तो विद्यालय जब बालक बालक जब विद्यालय में जाता है और वह विद्यालय से लौटने से पहले तक का उसके साथ जो भी क्रियाकलाप होती है जो विद्यालय में की जाती है वो सारे क्रियाकलाप किसके अंतर्गत आएंगे, तो वो सारे क्रियाकलाप जो होती है वो सारे क्रियाकलाप पाठ्यचर्या के अंतर्गत आएंगे। पाठ्यचर्या के अंतर्गत पढ़ाई से लेकर सफाई, खेल कूद, मध्याह्न भोजन, प्रार्थना या कोई अन्य प्रोग्राम वगैरह जो भी कुछ होती है, सफाई वगैरह जो भी कुछ होती है, वो सारे के सारे चीज़ किसके अंतर्गत आएंगे, तो वो सारे के सारे चीज़ जो है हमारा पाठ्यचर्या curriculum के अंतर्गत आते हैं। और पाठ्यक्रम क्या होता है, तो पाठ्यक्रम जो है इसको अंग्रेजी में हम लोग syllabus बोलते हैं। तो syllabus जो है वो पाठ्यचर्या का ही एक अंग है, पाठ्यचर्या का ही क्या है कि एक भाग है। तो syllabus के अंतर्गत क्या होता है ना कि जैसे पाठ्यचर्या के अंतर्गत हमने देखा कि पढ़ाई से रिलेटेड हो या सफाई हो या जो भी अन्य कोई भी कार्य हो वो सारे आएंगे। तो पढ़ाई के रिलेटेड जो भी कार्य होते हैं, जैसे पढ़ाई में क्या योजना बनाना चाहिए, बच्चों को क्या पढ़ना है, किन विषय में किन किन टॉपिक मतलब किन किन पाठ में क्या पढ़ना है, तक कब वो पढ़ना है, इन सारी बातों का जानकारी जो होती है वो हमारे पाठ्यक्रम में दिया जाता है, हमारे syllabus में दिया जाता है। तो पाठ्यचर्या क्या है, तो पाठ्यचर्या को हमने जाना। और पाठ्यक्रम क्या है, तो पाठ्यक्रम को एक शब्द में हम लोग बोल सकते हैं कि पाठ्यक्रम जो है वो पाठ्यचर्या का ही एक अंग है। मतलब पाठ्यचर्या के अंदर पाठ्यक्रम समावेशित रहता है। पाठ्यचर्या में, पाठ्यक्रम में क्या होता है तो पाठ्यक्रम में सिर्फ और सिर्फ जो है वो पढ़ाई की बातें होती है। पढ़ाई में मतलब क्या हो रहा है, क्या करना है, क्या आगे करना है, किस तरह की योजना बनाना है, मतलब ये पढ़ाई से रिलेटेड होती है। लेकिन पाठ्यचर्या में क्या होता है कि सिर्फ पढ़ाई ही नहीं होती है, पढ़ाई के साथ साथ विद्यालय में जो भी कार्यक्रम किया जाता है वो सारे क्या होते हैं, पाठ्यचर्या के अंतर्गत आते हैं। तो पाठ्यक्रम जो है इसका जैसे कि नाम में भी, जैसे इसको भी संधि विच्छेद करेंगे, पाठ्य और क्रम आता है। मतलब पाठ्य का मतलब इसमें भी पढ़ना हुआ और क्रम का मतलब होता है एक क्रम तरीका, मतलब एक नियम, एक क्रम से मतलब कोई चीज़ किया जा रहा है। तो पाठ्यक्रम मतलब पढ़ने का जो एक क्रम को बताता है कि इसके बाद क्या पढ़ना है, किस चीज़ को पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किसको कितने देर में पढ़ना है, किसको कब तक पढ़ना है, इन सारी बातों की जो जानकारी जो मिलेगी वो मिलेगी कहाँ से, तो वो पाठ्यक्रम से मिलती है। तो पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम, इसके बारे में हमने कुछ हद तक जानकारी प्राप्त कर ली है। और हाँ, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है कि पाठ्यचर्या को curriculum बोलते हैं और पाठ्यक्रम को syllabus बोलते हैं। इनमें बच्चे काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं। तो इस चीज़ को आज बिल्कुल क्लियर कर लेना है, अपने माइंडसेट कर लेनी है कि पाठ्यचर्या का अंग्रेजी curriculum होता है और पाठ्यक्रम का अंग्रेजी syllabus होता है। तो पाठ्यचर्या जो होता है ना वो सिर्फ और मतलब सॉरी, पाठ्यचर्या जो है वो बालक के सामाजिक जीवन से संबंधित होता है। मतलब उसमें जो है उसका पढ़ाई के साथ साथ अन्य जो भी व्यवहार होता है कि वो सामाजिक विकास हुआ, भाषागत विकास हुआ, समाजीकरण होता है, अन्य चीज़ किस तरह का व्यवहार करनी चाहिए, कहाँ पे किन के साथ मतलब शिष्टाचार की भी गुण, इन सारी बातों का जो है वो समावेशन होता है पाठ्यचर्या के अंतर्गत। और पाठ्यक्रम में क्या होता है कि पाठ्यक्रम केवल पठन पाठन कार्य तक ही सीमित रहता है, बस इसमें सिर्फ पठन पाठन की कार्य की जाती है, अन्य कोई भी कार्य इसमें नहीं किया जा सकता है। पाठ्यचर्या जो है ये बालक का सर्वांगीण विकास में अपना सहयोग देता है। पाठ्यचर्या मतलब बालक के हर एक पहलू को इसमें देखा जाता है और इसीलिए इसको हम कह सकते हैं कि पाठ्यचर्या जो है वो बालक के सर्वांगीण विकास में जो है अपना योगदान देता है। और पाठ्यक्रम क्या होता है ना कि पाठ्यक्रम सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड, मतलब कि क्या होगा उसमें पढ़ाई से जुड़े, मतलब सिर्फ उसके बौद्धिक विकास कराता है। पाठ्यक्रम के द्वारा हम सिर्फ बौद्धिक विकास बालक का हो सकता है, उसका सर्वांगीण विकास ऐसा नहीं हो सकता है जो ये पाठ्यक्रम के द्वारा। और पाठ्यचर्या में क्या होता है कि इसमें विभिन्न प्रकार की क्रियाएँ की जाती है। विभिन्न प्रकार की क्रियाएँ कहें तो जैसे कि सभी स्कूल में प्रार्थना होती है, फिर पढ़ाई की घंटी होती है, फिर खेल कूद होता है, बीच में मध्याह्न भोजन होती है, संगीत होता है, हस्तकला का अलग सा रूटीन होता है, सफाई अभियान की जाती है। ये सारी मतलब विभिन्न क्रियाकलाप हुई, ये सारी क्रियाकलाप किसके अंतर्गत आएंगे, तो ये सारे क्रियाकलाप जो है वो पाठ्यचर्या curriculum के अंतर्गत आएंगे। लेकिन पाठ्यक्रम में क्या होगा, पाठ्यक्रम में ऐसा कुछ भी नहीं होगा, केवल क्या होगा तो केवल और केवल जो होगा वो शिक्षण से जुड़ी कार्य ही होगा। मतलब शिक्षण से जुड़े कार्य का मतलब हुआ कि क्लास में पढ़ाई हुई, उसके प्रयोगशाला तक जा सकते हैं, मतलब जो भी हुआ वो शिक्षण, मतलब शिक्षा से ही जुड़ी, मतलब उसके पठन पाठन कार्य से ही जुड़े होंगे। उसके अलावा एक भी कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जो कि पाठ्यचर्या में तो है लेकिन पाठ्यक्रम में उन चीज़ों को शामिल नहीं किया जाता है। तो पाठ्यक्रम जो है वो पाठ्यचर्या का एक संक्षिप्त रूप हम कह सकते हैं। पाठ्यक्रम जो है वो पाठ्यचर्या का एक छोटा सा भाग है। तो पाठ्यचर्या का, पाठ्यचर्या जो है वो पूरे विद्यालय का विवरण देता है कि विद्यालय में क्या सब होना है, कब क्या करना है, कब किन चीज़ों को करना है, ये सारी बातें जो है हमको पाठ्यचर्या से प्राप्त होती है किसी विद्यालय के बारे में। लेकिन पाठ्यक्रम जो है वो एक वर्ग के अंदर जो पठन पाठन की जो क्रिया हुई सिर्फ वहीं तक सीमित है कि पढ़ने में क्या पढ़ाना है, अगला क्लास में क्या पढ़ाना है, किस तरह से पढ़ाना है, कब तक किन विषय के किन टॉपिकों को कब तक पढ़ाना है, कितने समय में इसको ख़त्म करना है, ये सारी बातें जो हैं, ये सारी बातें जो है हमारा पाठ्यक्रम बताता है। पाठ्यक्रम जो है इसके आधार पर ही मतलब मूल्यांकन का कार्य किया जाता है, यानी कि परीक्षा वगैरह जो भी होता है परीक्षा में तो पाठ्यक्रम के आधार पर ही किया जाता है। और ये शैक्षणिक योग्यता की जाँच होगी, ये पाठ्यक्रम के आधार पर ही किया जाता है। अब हम बात करते हैं कि पाठ्यक्रम का निर्माण कौन करेगा। तो पाठ्यक्रम का जो निर्माण होता है वो शिक्षा परिषद करता है। किसके द्वारा पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाता है? तो वो शिक्षा परिषद के द्वारा पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाएगा। जब कभी भी किसी भी पाठ्यक्रम का निर्माण होता है तो वो शिक्षा परिषद ही करती है। हाँ, अनुभवी शिक्षक भी पाठ्यक्रम का निर्माण कर सकते हैं, जो मतलब कि उस किसी एक विषय का अनुभवी शिक्षक होंगे, मतलब विद्वान होंगे, जो उन जो उन विषय के बारे में पूर्ण ज्ञान रखते होंगे, उनके द्वारा भी पाठ्यक्रम का निर्माण किया जा सकता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ शिक्षा परिषद का जो भी बोर्ड होगा वही करेगा, एक अनुभवी शिक्षक भी पाठ्यक्रम का निर्माण कर सकते हैं। तो यही आज का हमारा टॉपिक था, पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम। बहुत ही छोटा सा, बहुत ही छोटे से समय में, मतलब कम समय में छोटे से वीडियो में इन चीज़ों को हम डिफाइन किया हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपने इसके बारे में समझ गए होंगे। अब आगे से शायद आप कंफ्यूज नहीं करेंगे कि मतलब पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम क्या होता है, और दोनों का अंग्रेजी तो आप मैं पहले ही बता दिया हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, इनसे कुछ सीख, कुछ ना कुछ तो ज़रूर आपको सीखने को मिला होगा। अगर आप इसके बारे में विस्तृत रूप से जानना चाहते हैं कि पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम क्या होता है, इन दोनों के अंतर के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप गूगल पे जाइए, सर्च कीजिए RKR study dot net, जो वेबसाइट निकल के आएगी वो उस वेबसाइट का नाम, वो उस वेबसाइट में आपको मिल जाएगी, मतलब कि इसके हिंदी में नोट्स मिल जाएंगे, सरल भाषा में मिल जाएंगे कि पाठ्यचर्या क्या होते हैं, पाठ्यक्रम क्या होते हैं। पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम में आपको अगर अंतर देखनी है तो वो भी वहाँ से मिल जाएगी। तो आप वहाँ पे जाके गूगल पे जाके RKR study dot net search कीजिए, आपको वेबसाइट मिलेगी, वहाँ से आप इन चीज़ों को पढ़ सकते हैं। हाँ, इसके साथ साथ और अन्य भी आप कोई चीज़ों को पढ़ना चाहते हैं जो CTET से रिलेटेड हो, जो TET एग्ज़ाम में पूछा जाता हो, टीचर ट्रेनिंग के जो भी एग्ज़ाम होते हैं, जो भी कोर्सेस होते हैं, उनके एग्ज़ाम्स में जो भी इस तरह का टॉपिक आता है जिसको आप इच्छुक हैं कि उनको मैं पढ़ूँ, तो आपको उनको उस टॉपिक सब भी उसका भी नोट्स आपको हिंदी में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी जाके इन चीज़ों को देख सकते हैं। तो चलिए Thanks for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए R K R study dot net and देखते रहिए R K R study C TET point YouTube channel. तब तक के लिए बाय बाय।